सरकारी स्कूल में मरम्मत का कार्य करते समय थेकेदार के दिवार में दबने से मौत का मामला फिर उस्त खान, सी स्वाली, राच्किय उच्च माध्यमेक विद्यालाई की कमरे की दीवार का मर्मत का कार्य करते समय देवार वर कमरे की छट नीचे आ जाने से मलबे में थेकेदार दौलत राम उर्फ पप्पु प्रजापत 50 की दबने से मौत हो गई थी इसको लेकर गुस्साए पर जनोव समाज के लोगों ने शव लेने से इंकार कर दिया था और कल से सीनियर विद्याले के सामने मृतक को आर्थिक सहाइता वसरकारी नोकरी की मान को लेकर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है जो दूसरे दिन भी जारी रहा परिजन्व समाज की महिलाओं व पुरुशों ने रविवार को भी रोल जाम कर विरोध प्रदर्शन किया रोल जाम कर रहे लोगों के पा सत्हाना दिकारी उत्तम सिंग व पुलिस स्टाफ ने पहुँच कर समझा इसकी मगर ये लोग अपनी मान पर अडे हुए हैं अधिकारी लगातार समझा इसका प्रयास कर रहे हैं तई अधिकारियों ने सीस्वाली में कैम्प कर रखा हैं वोही सीस्वाली पुलिस ने विद्यालई की प्रद्धानाचार्य धनराज महावर वचार अध्यापक की खिलाफ म कर लिया है समाज की लोगों का धर ना चल रहा है ठीक साब बैठों विराजों आपनों